हुआ है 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 गाइस वेलकम टू और यूटूब चैनल टेक्टी वाइए साज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो ओल न्यू आइट्वेंटी के बारे में तक कुछ इस तरह की चावी हमें युंड़ाई आइट्वेंटी के साथ में देखने को मिल जाती है जो कि सारी युंदाई की कार में सेम ही चावी आती है सो नए i20 में हमें तीन ओप्शन मिल जाते एंजिन के एक है 1.2 टर्बो जीडी है पेट्रोल एंजिन दूसरा है 1.2 कपपा पेट्रोल एंजिन तीसरा है 1.5 U2 CR-DR डीजल एंजिन सो जो हमें i20 मिले थी युंडाइ की तरफ से वो थी 1.2 कपपा पेट्रोल एंजिन जिसका मैक्स पावर है 83 T-S MT वेरेंट में और 88 T-S IVT वेरेंट में जिसका मैक्स टोर के 11.7 चलिए बात कर लेते हैं ओल्यू युंडाइ i20 के एक्स्टिरियर के बारे में जहां पे आपको आगे की तरफ LED हेडलेंप्स विथ LED DRL मिल जाते हैं जहां पे LED हेडलेंप्स है वो रात को काफी अच्छी वीजिबिलीटी प्रोवाइड करते हैं सो देट आप रात को भी कमफोटेबली ड्राइव कर सकते हो एंड फ्रन्ट में आपको काफी ही कूल पेरामेट्रिक जुवैल पैटर्न घ्रिल मिल जाती है जो कार को एक एग्रेसिव एंड डाइनेमिक फ्रन्ट लोग प्रोवाइड करती है अगर हम रियर की बात करें तो यहां पर आपको शार्क फिन एंटिना जो की फर्स्ट इन सेगमेंट है जो इस सेगमेंट में और कोई कार में आपको देखने को नहीं मिलता एंड शार्क फिन एंटर्न के साथ में जो स्लोपिंग रूफ लाइन मिलती है वो डाइनेमिक अपिल क्रियेट करती है कार के लिए एंड रियर में आपको जैर शेफ एलेडी टेल नेम्स मिलते है जो क्रॉम के साथ कनेक्टेड है विच ग्रियेट एलिगेंट लुक टू दे रियर विल्स की बात करें तो यहाँ पर आपको आर सिक्स्टें डाइमन का टैलोई विल्स मिलते है जो मुझे परसनली काफी पसंद है एंड यहाँ पर आपको आउटसाइड डॉर हैंडल में क्रॉम फिनिश देखने को मिलती है एंड ड्राइवर की साइड में आपको रेकर सेंसर भी मिल जाता है यह चीज मुझे काफी अच्छ लगी नहीं है ड्वेंडी में और नीचे की तरफ बूट में आपको स्पेर विद दिख जाता है विच इस अगें नोट एन अलोई यहाँ पर थोड़ा कॉस्ट किया गया है एंड साइड में आपको बोस का एक वूफर सब वूफर जिसे बोलते हैं वो भी मिल जाता है बैक साइड की तरफ तो चलिए बात करने दे आई 20 के इंटेर के बारे में जो की पिछली जनरेशन से पूरा चेंज किया है यहाँ पर डेशपोर्ट में आपको कंटिन्यूसली लाइनिंग मिलती है और ओवरल जो इंटेर है वो ब्लैक में डिजाइन किया गया है स्पोर्टी अपिरियंस के लिए इस कार में आपको सारे फीचर मिल जाता है जैसे कि एपल कारप्ले, एंडुइड कलारप्ले, ड्राइविंग रियर व्यू मोनिटर जो कि ड्राइवर को पीछे का व्यू प्रोवाइट करता है वाइव ड्राइविंग फोरवर्ड विजिस वेरी यूसफूल फीचर फोर सेफटी पॉर्पर्पस एंड इसमें आपको ब्लू लिंक का भी सपोर्ट मिल जाता है विज़े वेरी यूसफूल थिंक्स नवारीस आइटवेंटी में आपको ओटो क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिलता है विज़ कम्स विद इको कोटिंग जो की फर्स्ट एंड सेगमेंट है पूरी कार में मुझे एक चीज़ पसंद नहीं हाई है वो इसके बटन्स Hyundai वालो ने यहाँ पे तोड़ा कोश्च कटिंग किया है स्टेरिंग के राइट साइड आपको वन टच स्टार्ड स्टोब बटन मिल जाता है इस कार में आपको इस कार में आपको डिजिटल क्लस्टर विद टी एफ टी मल्टी इंफॉमेशन डिस्प्ले मिलता है जो आपको कम्प्लिटर ड्राइवर डेटा प्रोवेट करता है और काफी ब्राइट है डिस्प्ले इसका और दिन में भी आप इसे इसली देख सकते है और इस एक्जेक्टली लुक्स लाइक ब्यम ब्यू कार विजिज इस वेरी इंस्पार्ड इस कार में स्टेरिण विल यहाँ पर आपको लैधर व्रेपिंग में मिलता है विच प्रोवाइड प्रीमियम कमफर्ट अड यहाँ पर आप स्टेरिंग विल अपने हिसाब से अगजेस्पी कर सकते हो as per your required तेल अटेलिस्कॉपिक वे में यहां पर आपको इलेक्ट्रिक संड्रूफ का ऑप्शन भी मिल जाता है i20 के टॉप वेरियंट में जो इलेक्ट्रिकली कंट्रोल है स्मार्ट संड्रूफ विद वन टच ऑपरेशन या या यू अलसो गेट यूर पेरिफायर इन दिस कार i20 में छोटी से छोटी चीज़ों का ध्यान रखा गया है जैसे कि यह चार्जिम आपनर विज्ट लूक्स गूड या यह यू अलसो गेट वायरलेस चार्जिंग पैड इन दे टॉप फेरियर फेरियर अफ दॉफ दॉफ आज की वीडियो में बस इदना ही अगर तो यह आपको वीडियो अची लगी तो प्लीज हिट एट लाइक बटन नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स और फेमिली के साथ में शेयर कीजिए और बिग थैंक्स तो पटेल यूंडाई जिननों ने मुझे यह कार प्रोवाइड करी थी अगर्स प्ल्ड कीजिए इढ़िग साथ कर दो एटने लाहे संगर मैं झार अपने लाइक जाख हो वीडियोगते लाइकैं कीजिए लाइक है